गेंद से छेड़छाड़ के आरोप में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से निलंबित पूर्व ऑस्ट्रेलियाई कप्तान स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर ने घरेलू क्रिकेट में धमाकेदार वापसी कर सुर्खियां बटोरीं। वार्नर ने रैंडविक पीटरशैम की ओर से खेलते हुए नाबाद 155 रन बनाए। उन्होंने अपनी पारी में दो छक्के और तेरह चौके लगाए। न्यू साउथ वेल्स प्रीमियर क्रिकेट टूर्नामेंट में खेलते हुए सेंट जॉर्ज ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 50 ओवरों में छह विकेट खोकर 277 रन बनाए। लक्ष्य का पीछा करते हुए रैंडविक पीटरशैम की बल्लेबाजी शानदार रही। डेविड वार्नर ने एक सौ बावन गेंदों का सामना करते हुए तूफानी अंदाज में 155 रन बनाए। उनकी इस तूफानी पारी के दम पर उनकी टीम ने चार विकेट से जीत दर्ज की। दूसरी तरफ इसी टूर्नामेंट में ऑस्ट्रेलिया क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान स्टीव स्मिथ ने सदरलैंड की ओर से खेलते हुए अर्धशतकीय पारी खेली। ग्लेन मैकग्राथ ओवल में उन्होंने मॉसमैन के खिलाफ बानवे गेंदों में पचासी रनों की पारी खेली। इस वर्ष मार्च में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट के दौरान स्टीव स्मिथ और डेविड वार्नर गेंद से छेड़छाड़ कराने के आरोप लगे थे। उस मैच में स्मिथ कप्तान थे जबकि वार्नर उप कप्तान। जांच में पाया गया था कि इनके कहने पर जानबूझकर गेंद से छेड़छाड़ की गई थी। इसी कारण इन्हें अंतर्राष्ट्रीय और राज्य क्रिकेट से एक एक साल के लिए प्रतिबंधित किया गया था, जबकि सलामी बल्लेबाज कैमरन बेनक्रॉफ्ट को नौ महीने के लिए निलंबित किया गया था। इन दोनों खिलाड़ियों पर यह कार्रवाई क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया की तरफ से किया गया था। वार्नर और स्मिथ का एक साल का प्रतिबंध मार्च 2019 में खत्म होगा और माना जा रहा है कि अगले साल मई में इंग्लैंड में होने वाले विश्व कप और इंग्लैंड में एशेज सीरीज में इन दोनों की वापसी हो सकती है।